दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी कंपनी की जो बहुत बेहतरीन कंपनी है, जो बहुत अच्छी कंपनी है, जिसमें आप शॉर्ट टर्म में काम कर सकते हो। जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों, आज सेंसेक्स हमारा 600 के आसपास, छः सौ इकहत्तर के आसपास गिरा है, करीबन minus one point two minus one point one two percent की गिरावट है। निफ्टी में देखा जाए तो दोस्तों एक सौ सेवेंटी सिक्स पॉइंट की गिरावट है। और निफ्टी बैंक में देखिए दोस्तों, यहाँ तो बहुत ज़्यादा गिरावट है, सात सौ इकहत्तर के आसपास गिरावट है। तो दोस्तों, ये जो गिरावट हुई है, ये एक्चुअली जो गिरावट हुई है दोस्तों, ये हुई है क्योंकि आने क्योंकि जो फैट के फैट के आगे इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की संभावना दिख रही है, उसकी वजह से ये गिरावट आ रही है। जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि यूएस में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन आ रहा है, यू यूके में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन आ रहा है और बहुत सारी कंपनियाँ जो ऐसी हैं वहाँ पे वो डिफ़ॉल्ट करने के कगार में आ चुकी हैं। अगर इंटरेस्ट रेट ऐसे ही बढ़ते रहेंगे तो धीरे धीरे क्या होगा कि कंपनियाँ डिफ़ॉल्ट करना शुरू हो जाती है, क्योंकि उनकी ई एम आईज़ बढ़ने लग जाती है दोस्तों। क्योंकि जो कंपनियां होती हैं वो बहुत ज़्यादा लोन्स वगैरह लेती है, जिससे कि क्या होता है कि लोन्स ईएमआई बढ़ जाती है। तो अगर बीच में बाई चांस अगर कंपनी में कोई प्रॉब्लम आती है तो उससे क्या होता है, कंपनी निकल नहीं पाती। इससे धीरे धीरे क्या होता है, शट डाउन होने शुरू हो जाती है कंपनी, उससे लोन्स डिफ़ॉल्ट होने लग जाते हैं और बैंक के एनपीए भी साथ के साथ बढ़ते हैं और कंपनियां भी जाती है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि जो भी अभी फेड ने जो बताया है कि संकेत दिए कि आने वाले टाइम में बाईस मार्च को उनकी मीटिंग है, तो हो सकता है कि इंटरेस्ट रेट और बढ़ेंगे, हो सकता नहीं, इंटरेस्ट रेट बढ़ने ही वाले हैं, ठीक है। क्योंकि जैसे जो कि दोस्तों जो युद्ध चल रहा है हमारा यूक्रेन और तुम्हारा रशिया का जो वॉर चल रहा है, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन आने वाले टाइम में बढ़ने वाली है। उसकी संभावना देखते हुए वे अमेरिकन जो गवर्नमेंट है, फेड है वहाँ की, वो अपने इंटरेस्ट रेट को बढ़ाना चाहते हैं। वो अपने डॉलर को दोस्तों, उनका जो डॉलर है पूरे वर्ल्ड में उनके डॉलर से ट्रेड होता है, तो उससे क्या होता है कि धीरे धीरे वो इनडायरेक्टली हर कंपनी, हर कंट्री को फाइनेंशियली वीक बना रही हैं और एक और इनको फाइनेंशियली वीक करके दोस्तों वो इनडायरेक्टली उनको कंपनियों को, उन कंट्रीज़ को ख़त्म करना चाहती है। छोटी मोटी कंपनियां तो वैसे कंट्रियाँ तो दोस्तों वैसे ही ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि इन्फ्लेशन इतना बढ़ जाएगा, डॉलर की कीमत इतनी बढ़ जाएगी, जितना भी काम इंपोर्ट होता है दोस्तों, जो भी इंपोर्ट होता है हम इंपोर्ट करते हैं वो सब डॉलर में ही होता है। और जो भी जितना भी दोस्तों जो वर्ल्ड बैंक से जो लोन दिया रहता है उसका प्रीमियम जो जाता है, जो कंट्रियाँ देती है, कंट्री वगैरह जो देती है, चुकाती है, वो सब डॉलर में ही होता है। इससे क्या होता है कि दो बहुत ज़्यादा बोझ पड़ता है कंट्री को और फाइनेंशियली इसी वजह से महंगाई बढ़ती जा रही है। जितना क्रूड ऑयल आ रहा है सब डॉलर पर ही है। तो चलो देख दोस्तों देखते हैं, नैस्डैक जो था हमारा वो डाउन था आज। आज इंडियन बाज़ार भी छः सौ इकहत्तर परसेंट डाउन है। और देखिए दोस्तों जो हमारी अच्छी अच्छी ब्लू चिप कंपनियां, उनका भी बुरा हाल है। देखो H D F C bank दो परसेंट के आसपास गिरा है और इंडसइंड बैंक तुम्हारा देखो दो दो परसेंट के आसपास ये भी गिरा है दोस्तों।
ठीक है। और अभी बात करते हैं कोटक बैंक। कोटक बैंक भी एक परसेंट के आसपास गिरा है। और ये देखिए S B I, S B I की भी दो परसेंट की पिटाई हुई है। आई सी आई बैंक एक परसेंट गिरा है दोस्तों। तो अब इन हम, हम आपको बताएंगे कि इन stocks पे कैसे काम करना है, क्योंकि जो ये डाउन ट्रेंड चल रहा है, जो ये रिसेशन का खतरा आ रहा है, इसकी वजह से क्या हो रहा है कि लॉन्ग टर्म में पैसा बनना मुश्किल लग रहा है। तो हम यहाँ से बहुत शानदार तरीके से पैसे कमाएंगे की स्ट्रेटेजी बनाएंगे। और आपको पसंद आए तो आप इसको ट्राई करिए, प्रैक्टिस करिए और यहाँ से अच्छा खासा परसेंटेज है। रिलायंस देखिए दोस्तों आज छत्तीस रुपये डाउन है, करीबन डेढ़ परसेंट के गिरावट में है। H D F C bank तो दो परसेंट है ही और एच डी एफ सी भी दो परसेंट के आसपास गिरा है, टू पॉइंट वन एट, ठीक है। तो दोस्तों ये इन कंपनियों में हम बहुत अच्छे अच्छी तरीके से काम कर सकते हैं। इन कंपनियों में हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, दोस्तों एस आई पी के थ्रू यहाँ से हम धीरे धीरे एक्यूमुलेट कर सकते हैं। एस आई पी के थ्रू हम काम कर सकते हैं, क्योंकि जो अभी जो डाउन ट्रेंड में चल रहा है और रिसेशन का आने वाला टाइम में खतरा है, जब तक ये वॉर रुकती नहीं है, जिसकी वजह से हर कंट्री इन्फ्लेशन के चंगुल में फंसी है। तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं हम एस आई पी में धीरे धीरे टुकड़ों टुकड़ों में ख़रीदेंगे। तो हम अगर यहाँ पे टुकड़े टुकड़े में ख़रीदेंगे तो हम यहाँ से इस यहाँ से अच्छा खासा कुछ परसेंटेज निकाल सकते हैं, पाँच दस परसेंट यहाँ से निकाल के अच्छा सा काम कर सकते हैं। क्योंकि हम अगर ह्यूज अमाउंट में काम करेंगे दोस्तों तो ह्यूज अमाउंट में अगर हम सपोज काम करते हैं और देखिए रिलायंस ने छत्तीस परसेंट डाउन हो गया, कल भी अगर ये छत्तीस परसेंट गिर जाए, चालीस परसेंट गिर जाए, तो हमारा जो पैसा है वहाँ वहीं पर ही फंस जाएगा। तो हमें क्या करना है दोस्तों, हमें क्या करना है, धीरे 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 एस आई पी में स्मॉल स्मॉल क्वांटिटीज़ में अपनी क्वांटिटीज़ बढ़ानी है। और जैसे ये पुल बैक मारता है दोबारा, तो वहाँ से हमें दस से बीस परसेंट निकल निकाल के लेके जाने हैं। तो वहाँ से हम बहुत अच्छा अमाउंट बना सकते हैं। ऐसी ऐसी हम काम H D F C bank में कर सकते हैं, ऐसी एच डी एफ सी में कर सकते हैं, ऐसी ये आई सी आई बैंक में कर सकते हैं, क्योंकि ये ब्लू चिप कंपनियाँ हैं दोस्तों। और ये बैंक निफ्टी देखो, बैंक निफ्टी वो ऊपर नीचे चलती रहेगी न, बैंक निफ्टी ऐसे ऊपर नीचे जाता है तो हमें नीचे में बाय करना है और ऊपर में सेल करना है, नीचे में बाय करना है, ऊपर में सेल करना है। तो यहाँ से हम आराम से तीन परसेंट दोस्तों, तीन परसेंट यहाँ से डे, डेली के कमा सकते हैं और मंथली यहाँ से छत्तीस परसेंट ले सकते हैं दोस्तों, ठीक है। मंथली छत्तीस परसेंट ले सकते हैं। अगर आप अच्छे से काम करेंगे तो दोस्तों यहाँ से चालीस परसेंट हमारा ईयरली भी बनता है और क्वार्टरली यहाँ से पंद्रह बीस परसेंट बनता है। जैसे जैसे आपकी कैपिटल उसके अकॉर्डिंगली आपको क्या करना है, एस आई पी में काम करना है, टुकड़े टुकड़े में काम करना है, ठीक है दोस्तों। ये एक बहुत ज़बरदस्त गुरु मंत्र है। ये हर कोई इन्वेस्टर अगर अगर ऐसे काम करेगा, जैसे कि तो थोड़े थोड़े टुकड़े टुकड़े में काम करेगा, एस आई पी में काम करेगा और थोड़े कुछ टाइम के लिए होल्ड करेगा, तो उसके दस से बीस परसेंट बनना निश्चित है और यहाँ से पैसे कमाए जा सकते हैं। क्योंकि आज के टाइम में जो भी जो भी जो जितनी भी पॉलिसीज आ रही हैं गवर्नमेंट की, थोड़ा सा कोई भी अनाउंसेज हो रहे हैं, उसकी वजह से मार्केट काफ़ी फ्लैक्चुएट कर रहा है और मार्केट ऐसे ऐसे चल रहा है, तो ऐसे ऐसे चल रहा है और हमें पैसे ऐसे ही बनेंगे, क्योंकि लॉन्ग टर्म में पैसे बनने के आसार अभी फ़िलहाल, क्योंकि क्योंकि वॉलेट volatility काफ़ी है अभी मार्केट में, उसकी वजह से ये बन नहीं पा रहा है। तो हम ऐसे काम कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये तो थी कुछ कंपनियां जिस पे हम रेगुलरली काम कर सकते हैं और यहाँ से मंथली मंथली यहाँ से दोस्तों तीन परसेंट निकाल सकते हैं और यहाँ से अपना साल का यहाँ पे छत्तीस परसेंट निकाल सकते हैं। बैंक से बहुत अच्छा काम कर सकते हैं क्योंकि बैंक बहुत कम देता है। दोस्तों जो हम स्टॉक की बात करेंगे उसका स्टॉक का नाम है H D F C bank limited. H D F C bank limited बहुत शानदार और बेहतरीन बैंक है इंडिया का और बहुत काफ़ी पुराना बैंक है। इसमें ये जो क्रेडिट कार्ड, इसके बहुत ज़्यादा क्रेडिट कार्ड होल्डर्स हैं, क्रेडिट कार्ड का बहुत अच्छा खासा बिजनेस चलता है। और जैसे कि इनका एक ऐप भी चलता है, phone phone पे ऐप, पे पे जैप करके इतना नाम है जिसका, जैसे फ़ोन पे है, पेटीएम है, वैसे ही है, ये भी चलता है। पर इसकी एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट, एक अपडे अपडेशन आने वाला है। आने वाले टाइम में ये फ़ोन पे हो गया, पेटीएम हो गया, इन सबको बहुत बेहतरीन टक्कर देगा और अपनी बिजनेस को बहुत ज़्यादा बढ़ाएगा। तो इसके ऑलमोस्ट सात करोड़ के आसपास कस्टमर्स हैं और भी जो इसके कस्टमर्स हैं दोस्तों बहुत बेहतरीन कस्टमर्स हैं, प्रीमियम कस्टमर्स हैं। और एच डी एफ सी एक बहुत अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड करती है अपने कस्टमर को। देखो R B I allows RuPay credit card transaction on U P I. जितने भी क्रेडिट कार्ड की ट्रांजेक्शन होती है उसमें आर बी आई ने रूपे को अलाउ कर दिया उसके लिए। तो ये तो हम इस बैंक में काम कर सकते हैं, तो बहुत अच्छी बेहतरीन काम है। सोलह सौ तीस रुपये का जिसका प्राइस चल रहा है, डाउन चल रहा है। जब जब ये दो परसेंट डाउन जाता है तो आपको क्या करना है दोस्तों, इसको उठाना है, यहाँ से पुल करना है। सोलह सौ यहाँ पे लिखो, बॉटम में खरीदते रहो। ज़्यादा क्वांटिटीज़ नहीं खरीदनी है दोस्तों, सिर्फ आपको सोलह सौ लिखना है। और यहाँ पे धीरे धीरे जब भी दो से तीन परसेंट गिरता है तो आपको इसमें एक्यूमुलेशन करनी है और एक्यूमुलेशन करके यहाँ पे क्वांटिटीज़ बढ़ानी है, ठीक है। और यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा पैसे किसी भी कोई भी कितना भी अच्छा स्टॉक हो वहाँ पे ज़्यादा पैसा नहीं लगाना है। फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है और आपको क्या करना है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी यहाँ पे ये मिल गई है H D F C bank. आप आपको धीरे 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 करके एस आई पी में इन्वेस्टमेंट करना है। और जब ये दोस्तों ये वापस, क्योंकि ये फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है तो ये पुल बैक करेगा। जब सोलह सौ आपका वापस ये दोबारा सोलह सौ से नीचे गिर के, या आप सपोज आने वाले टाइम में गिरता भी है तो ये दोबारा सोलह सौ आएगा, तो यहाँ से आप बीस परसेंट अमाउंट बीस परसेंट आराम से जनरेट कर सकते हो दोस्तों। एफ डी में जाओगे वहाँ से सिक्स परसेंट मिलेगा, पर यहाँ से आपको बीस परसेंट एक दो महीने में ही मिल जाएंगे अगर आप इसे थोड़ा सा होल्ड कर लोगे। आपको कुछ नहीं करना है, बहुत बेहतरीन कंपनी है। पाँच साल का आप इसका रिकॉर्ड देखोगे तो पचहत्तर परसेंट के आसपास दे देगा। दोस्तों ये कोई ऐसा मल्टी बैगर कंपनी नहीं है, क्योंकि ये एक बहुत heavy weight large cap company है और ये एफ डी से काफ़ी अच्छा आपको दस से बारह परसेंट आराम से देती है और बैंक आपको छः परसेंट देता है मात्र। तो आप इन कंपनियों में आपका पैसा सेफ है, तो इन कंपनियों में काम कर सकते हैं, आपको बेहतरीन रिजल्ट बना के देखा। आप इन कंपनियों में स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं। लॉन्ग टाइम का देखो मैक्सिमम चार्ट देखोगे तो दोस्तों इनका हाई गया है हमेशा।
तो किसी ने भी कहीं पे भी यहाँ पे इन्वेस्ट किया है, किसी भी प्राइस पे इन्वेस्ट किया तो उसके थोड़ा यहाँ पे कोरोना के टाइम पे गिरा था, तो यहाँ पे किसी ने कहीं पे भी इन्वेस्ट किया तो ये लॉन्ग टर्म में इसने उसको अच्छा गेन और अच्छे एफडी से डबल रिटर्न्स बना के दिए हैं। और इसमें आप स्विंग ट्रेडिंग करोगे तो दोस्तों आप, क्योंकि ये स्टॉक दोस्तों बैंक निफ्टी का पार्ट है, बैंक निफ्टी में कॉल एंड पुट लगती है, तो ये ऐसे फ्लैक्चुएट करता रहता है। आपको बॉटम में खरीदना है, ऊपर सेल करना है और यहाँ से आराम से तीन, आराम से महीने के तीन परसेंट उठाइए और साल के छत्तीस परसेंट उठाइए। छत्तीस परसेंट बहुत होता है, ज़्यादा लालच मत करिए, बस यहाँ से पैसा धीरे धीरे उठाइए, क्वांटिटीज़ बढ़ाइए दोस्तों, ऐसे ही काम होता है। और आज के टाइम में तो फ्लैक्चुएशन इतनी ज़्यादा है मार्केट में, तो लॉन्ग टर्म में ज़्यादा सोचना नहीं है। स्विंग ट्रेडिंग के जरिए बीस तीस परसेंट जितना मिल रहा है आपको यहाँ से निकालना चाहिए। H D F C bank बहुत अच्छा निफ्टी का पार्ट है, निफ्टी बैंक निफ्टी का पार्ट है, तो आपको इसमें गिरावटें मिलेंगी बीच बीच में दो परसेंट तीन परसेंट, जैसे दो परसेंट तो आज ही आपको गिरावट मिल गई, तो आपको यहाँ पे एक दो शेयर खरीद लेने थे। जैसे दो परसेंट और गिरता है तो दो तीन शेयर और खरीदे, ऐसे ऐसे कितना गिरेगा, पाँच से दस परसेंट गिर जाएगा। आप यहाँ पे क्वान्टिटीज बना लेंगे, दस दस शेयर की क्वान्टिटी बनाएंगे। जब ये यू पे एक दिन दोस्तों अगर पंद्रह दिन मार्केट गिर, पंद्रह दिन मार्केट गिरती है तो दो दिन बढ़ती भी है, जो दो दिन जो बढ़ती है दोस्तों वो आराम से सारी रिकवरी कर लेती है। जब ये अपने अमाउंट पर आएगा तो आपको पैसा यहाँ से आराम से दस परसेंट बन जाएगा। तो दोस्तों ये दस परसेंट आपके दो चार महीने में ही बन जाएंगे, क्योंकि कंपनी बहुत स्ट्रांग है। अगर बाई चांस आप कहीं फंस भी जाते तो आप इसे होल्ड कर सकते हैं, दो तीन महीने के लिए होल्ड कर लीजिए, क्या हो जाएगा। बैंक सेविंग अकाउंट में भी तो आपका पैसा पड़ा हुआ है, यहाँ वहाँ वहाँ से पैसा बनने के बजाय यहाँ से पैसा बनेगा, तो यहाँ से पैसे बनाएं, इन्वेस्टमेंट को ग्रो करिए। तो एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। जैसे जैसे गिरावट आती है तो अपॉर्चुनिटीज आपके लिए बढ़ती है। दोस्तों अगर आप थोड़ा सा इसके फाइनेंशियल्स की बात करेंगे तो देखिए इसके नेट नेट प्रॉफिट देखो दोस्तों, इसका नेट प्रॉफिट बढ़ता बढ़ता ही जाता है। अगर इसकी नेट प्रॉफिट देखेंगे देखो तीन तीन हज़ार करोड़, पाँच हज़ार करोड़, छः हज़ार करोड़, देखिए कहीं पे आपको गिरावट नहीं दिखेगी क्योंकि नेट प्रॉफिट्स इनके बढ़ते जाएंगे। देखिए इकतीस हज़ार करोड़, छत्तीस हज़ार करोड़, बयालीस करोड़, हज़ार करोड़, देखो फाइनेंशियल में कोई कमी नहीं है। अगर इनके थोड़ा सा प्रमोटर्स की बात करेंगे तो पच्चीस के आसपास प्रमोटर के बैंक जो होते हैं सब दोस्तों इसमें प्रमोटर्स कम ही होते हैं। अगर बाकी कंपेयर करोगे दूसरे बैंक से तो यहाँ पे आपको प्रमोटर्स कम ही मिलेंगे। एफ I S देखिए दोस्तों, यहाँ पे एफ I S कितने ज़बरदस्त एफ I S है, बत्तीस पॉइंट वन जीरो के तो एफ I S है, फॉरेन इन्वेस्टर्स है इसमें। डी I S देखिए, डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स भी अट्ठाईस के आसपास है। देखिए गवर्नमेंट भी इसमें वन पॉइंट सिक्स है, तो और thirteen point one nine nine आम पब्लिक है इसमें, रिटेलर्स वगैरह हैं। तो देखो कितना ज़बरदस्त इसके फाइनेंशियल है, बहुत अच्छी कंपनी है, एफडी से बहुत ज़्यादा सेव कंपनी है। आराम से यहाँ से पंद्रह से बीस परसेंट साल के आराम से बना सकते हैं आप। छः परसेंट आपको बैंक में मिलेगा, किसी बैंक में जाओगे, ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको क्या करना है, दो तीन चीज़ें पे, दो तीन चीज़ों पे काम करो दोस्तों। हम अपने हर वीडियो में बार बार यही कहते हैं कि दो तीन चीज़ों पर आपको काम करना है। क्या करना है दोस्तों, डिसिप्लिन से काम करना है, होल्ड करना है, थोड़ा सा पेशेंस लेके आना है और राइट कंपनी दोस्तों, राइट कंपनी तो ये है H D F C bank. Right company ढूंढनी होती है हमें जिसके फंडामेंटल्स बेहतरीन होते हैं, लॉन्ग टाइम में अच्छा कंपनी करते हैं। तो राइट कंपनी आप ढूंढिए, राइट प्राइस हमें नहीं पता लग सकता दोस्तों। और ऐसे कंडीशंस में जहाँ पे इतनी volatility है तो वहाँ पे तो हमें राइट प्राइस पता ही नहीं लगेगा। तो हम उसमें सिर्फ एक ही काम कर सकते हैं, तो स्टॉक को तोड़ तोड़ के खरीद सकते हैं। यहाँ पे देखिए बॉटम बॉटम में खरीदते रहिए, खरीद रहे, खरीदते रहे, खरीदते रहिए और धीरे धीरे जब एक बार ये पुल बैक करेगा, कोई भी रैली आएगी और अप ट्रेंड आएगा, तो ये पैसा आपको 20 से 30% यहाँ पे बना के दे देगा। फंडामेंटली बहुत सॉलिड कंपनी है दोस्तों, फंडामेंटली सॉलिड कंपनी है। तो यहाँ पे आप अगर 2-3 महीने के लिए फंस भी जाते थे इसे होल्ड करके बैठ जाइए और कुछ नहीं कर सकते। ज़्यादा पैसा लगाना नहीं है किसी क्वांटिटी में, कितना पैसा आपका ज़्यादा से ज़्यादा 50% डाउन हो जाएगा, बट ये कंपनियाँ पुल बैक करेंगी क्योंकि बहुत ज़बरदस्त कंपनियाँ। तो आपको HDFC bank को अपने टारगेट में रखना है, इसको वॉच लिस्ट में लगा के रखना है, इसमें प्रैक्टिस करनी है दोस्तों, प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है। प्रैक्टिस करनी है आपको, होल्ड करना है दोस्तों, डिसिप्लिन से काम करना है। और दूसरा जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको आपको ख़रीदना है एसआईपी में। कोई भी स्टॉक को आप एसआईपी पे खरीदोगे दोस्तों तो आप उस स्टॉक को तोड़ दोगे, वो स्टॉक आपसे दोस्तों उस स्टॉक से आप लॉस बुक नहीं कर सकता, आप उससे प्रॉफिट ही कमाओगे, क्योंकि आपने एक काम किया है। क्या काम किया है? बहुत बेहतरीन काम किया है। आपने भी स्टॉक को धीरे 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 टुकड़ों में ख़रीदा है। जिसने टुकड़ों में ख़रीदा है रिटेलर ने दोस्तों, उसने कभी यहाँ से लॉस नहीं कमाया है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको इस स्टॉक को फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी को, बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, इसको क्या करना है, आपको एसआईपी में ख़रीदना है। एसआईपी में दोस्तों इसलिए जोर दे रहा हूँ क्योंकि एसआईपी एक ऐसा मात्र है जिससे कि आप बच सकते हो इस भयंकर गिरावट में भी, क्योंकि जहाँ पे आपका 50% अगर ये स्टॉक टूटता भी है, अगर एसआईपी में खरीदोगे तो आपसे 5 से 10 परसेंट परसेंट ही नीचे जाएगा। जब ये पुल बैक करेगा तो आपका 10% आराम से वहाँ से ऑटोमेटिकली बन जाएगा। तो 10% यहाँ से बन गया तो दोस्तों आप इसको प्रॉफिट बुक कर सकते हो और और इस पर काम कर सकते हो और दूसरी कंपनी खरीद सकते हो। और ज़्यादा स्टॉक और किसी भी, किसी भी स्टॉक में दोस्तों ह्यूज अमाउंट में काम नहीं करना होता है। ह्यूज अमाउंट में बड़े प्लेयर्स करते हैं, बड़े प्लेयर्स का काम है जिनके पास काफ़ी पैसा है। जो एक नॉर्मल जॉब करता है बंदा, जो अपनी इन्वेस्टमेंट करता है, जो अपनी सेविंग्स से पैसा बचाता है, उस बंदे को सिर्फ एसआईपी ही बचा सकते हैं और एसआईपी के थ्रू ही stock market में आना चाहिए। नहीं तो दोस्तों आप stock market से दूर रहिए, कॉल पुट में मत जाइए, एफ एन ओ में मत जाइए, क्योंकि वो बड़े प्लेयर्स का काम है, वहाँ पे सट्टा लगता है, जुआ लगता है, उसी का हमें फ़ायदा उठाना है। जो कॉल एंड पुट लगती है दोस्तों वो बैंक निफ्टी में सबसे ज़्यादा लगती है। बैंक निफ्टी में जब लगती है तो दोस्तों कॉल में ऊपर जाता शेयर और पुट में नीचे आता, तो उससे क्या होता है, इसमें वॉल इन बैंकों में volatility रहती है और ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे ट्रेड करते हैं, 2-3% कभी ऊपर जाते हैं, 2-3% नीचे जाते हैं। एक अच्छा सा डीमैट अकाउंट खुला है जहाँ पे जहाँ का आपको डिलीवरी सस्ती हो, तो और वहाँ से इन stocks में काम करके 3% उठाइए मंथली और 36% उठाइए ईयरली। तो दोस्तों ऐसे काम होता है stock market में, ऐसे बनता है। आपको गिरावट से कभी डर नहीं लगेगी। आप जब जब गिरावट आएगी तो आप उस उन गिरावट पे खुश होगे, क्योंकि आपको यहाँ पे एक stocks को एक्यूमुलेट करने के लिए मौके मिल रहे हैं, वो मौके हैं आपके लिए। जो जो गिरावट है दोस्तों वो एक रिटेल इन्वेस्टर के लिए मौका है और वो मौके पे चौका मारेगा, वो बंदा stock market से पैसा कमाएगा। आप stock market से बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हो। तो आप इस पर काम करिए दोस्तों, प्रैक्टिस करिए दोस्तों, प्रैक्टिस करिए। अगर आप, आप इसमें, आप इसको प्रैक्टिस करिए, आप इसको देखिए, वॉच करिए, कुछ टाइम तक वॉच करिए, आपको लगता है कि हाँ यहाँ से मैं पैसा कमा सकता हूँ, तो उस दिन stock market में आइए, डीमैट अमाउंट, डीमैट अकाउंट खुलाइए। आजकल बहुत सारे डिस्काउंट ब्रोकिंग अकाउंट हैं, डिलीवरी में उठाइए, डिलीवरी में माल उठाइए। आपको बस क्या करना है, होल्ड करना है और यहाँ से दस परसेंट उठाना है, ज़्यादा लालच नहीं करना है। दस से बीस परसेंट उठाइए और घर लेके जाइए और फिर नेक्स्ट ऐसी कोई अच्छा फंडामेंटल स्टॉक कंपनी में देखिए और वहाँ से पैसा कमाइए। ठीक है दोस्तों, ये था stock market से पैसे कमाने का बहुत सिंपल और आसान तरीका। तो अगर थोड़ा सा वीडियो पसंद आता है तो आपको लाइक कर दीजिए दोस्तों, कभी सब्सक्राइब भी कर दीजिए हमारा चैनल। धन्यवाद।